हे गाइस तरुण here तो रिसेंटली मैंने अपने लिए एक एक्शन कैमरा परचेज किया था और वो है ये DJI का Action 2 camera. ये जो कैमरा है अभी कुछ पहले ही सेल्स में 12 से 13 हज़ार की प्राइस कैटेगरी में आपको देखने को मिल रहा था, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत ही बढ़िया ऑफर है। मुझे एक एक्शन कैमरा की रिक्वायरमेंट थी पीओवी शॉट्स के लिए, बीटीएस शॉट्स के लिए और कभी कभार moto vlogging के लिए। मेरे लिए कैमरा का कॉम्पैक्ट नेचर एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था। और आप देख सकते हो कि ये कैमरा जो है कुछ इस तरीके से जो है पावर मॉड्यूल के साथ आता है, जिसको आप अलग कर दोगे तो इसका जो मेन मॉड्यूल है वो इतना ज़्यादा कॉम्पैक्ट हो जाता है, जो कि यूज़ करने में बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। और सेकंड जो इसकी सबसे बेस्ट चीज़ मुझे लगी वो है ये इसका नेक स्ट्रैप। और ये नेक स्ट्रैप मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छी एक्सेसरी जो आपको कैमरा के साथ ही मिल जाती है, जिसकी वजह से जो मेरी मेजर रिक्वायरमेंट थी जैसे कि पीओवी शॉट और moto vlogging शॉट और बीटीएस वीडियो शॉट, वो आप बहुत ईजिली जो है इसको यहाँ पे नेक में लगा करके ले सकते हो। आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने कुछ moto vlogging टेस्ट इस पर परफॉर्म किए थे और मैंने कोई भी एडिशनल एक्सेसरी नहीं ली थी, मैंने इसी नेक स्ट्रैप का यूज़ करके ही बनाए थे। आइए मैं आपको बताता हूँ कैसे किया था। सबसे पहले आपको जो है इसको एकदम टाइट कर लेना है, मतलब इसको जो है as close to face as possible आप कर लो। फिर उसके बाद नेक स्ट्रैप में जो मैग्नेट लगा हुआ है उसको आप जो है इस कैमरा के पीछे इस तरीके से यूं अटैच कर दो। सिंपली इसको जो है अपने टी शर्ट के अंदर टक इन कर लेना है और यहाँ पे जो है कैमरा को इस तरीके से जो है आपको यहाँ पे अपने टी शर्ट में लगा देना है। अगर आप इस तरीके से लगा दोगे तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ सिक्योरली जो है प्लेस हो जाता है। थोड़ा सा आपको कभी-कभी जो है moto vlogging में ऐसा लगेगा जब बहुत ज़्यादा जो है गड्ढे वगैरह आएंगे, थोड़ा सा आपको लगेगा कि हाँ यार ये थोड़ा सा हिल ज़्यादा रहा है, थोड़ा सा आपको कहीं कहीं पे आपको डर लगेगा, आप जो है खड्डे वगैरह में या बहुत ख़राब रोड पे आप डायरेक्टली एकदम जंप नहीं करा सकते हो। बाकी आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हो कि नेक स्ट्रैप लगा के जब आप moto vlogging करोगे तो किस तरीके का रिजल्ट सामने निकल के आएगा। जैसा आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की फ्रेमिंग आपको देखने को मिलेगी। मुझे जो है ये फ्रेमिंग वैसे तो पसंद है, लेकिन थोड़ा सा मुझे लगता है जो बाइक का टैंक है वो थोड़ा ज़्यादा विजिबल हो रहा है, लेकिन क्योंकि इसका 155 डिग्री फील्ड ऑफ व्यू है तो ये आसपास के सराउंडिंग और एनवायरनमेंट को बहुत अच्छे से कैप्चर भी कर रहा है। और ये जो फुटेज रिकॉर्ड की गई है ये 2.7 के में मैंने रिकॉर्ड किया 30 एफ पी एस और ये फोर इस टू थ्री के एस्पेक्ट रेशियो में रिकॉर्ड किया है। मैं फोर इस टू थ्री के एस्पेक्ट रेशियो में इसलिए रिकॉर्ड करता हूँ क्योंकि अगर आपको रील के फॉर्मेट में उसको क्रॉप करना है तो वो बहुत ईजिली क्रॉप हो जाता है। ये जो फुटेज है ये रॉक स्टेडी में रिकॉर्ड की गई है। रॉक स्टेडी के अलावा इसमें होराइजन बैलेंसिंग, होराइजन स्टेडी जो है स्टेबलाइजेशन भी दिए हुए हैं, लेकिन जब आप होराइजन बैलेंसिंग या होराइजन स्टेडी स्टेबलाइजेशन यूज़ करते हो तो आप फोर इस टू थ्री का एस्पेक्ट रेशियो नहीं यूज़ कर सकते हो, आपको सिक्सटीन इस टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो यूज़ करना पड़ेगा। और मैंने कुछ फुटेज जो है होराइजन बैलेंसिंग मोड पे रिकॉर्ड की थी, लेकिन उस समय जो है क्योंकि लाइट बहुत कम हो गई थी तो बहुत ही फुटेज अच्छी नहीं आई है। तो एक बात आपको ध्यान रखनी है कि लो लाइट सिनेरियोज में जो है होराइजन बैलेंसिंग जो मोड पे बहुत ही ख़राब फुटेज रिकॉर्ड होगी। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर आपको एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी पे रिकॉर्ड करना है तो ऐसे टाइम पे रिकॉर्ड करो जब बहुत एम्पल अमाउंट ऑफ लाइट हो एनवायरनमेंट में। बाकी moto vlogging के अलावा इसमें आप सिनेमैटिक वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो, क्योंकि अल्ट्रा वाइड के अलावा इसमें वाइड और डीप रैप मोड भी दिया हुआ है, जिसमें आपको जो है थोड़ा सा ऐसे स्ट्रेच जो होता है अल्ट्रा वाइड की वजह से वो नहीं देखने को मिलेगा। मैंने कुछ जो है फुटेज जो है डी रैप मोड पे रिकॉर्ड किए हैं और इसमें सिने लाइक कलर्स भी दिए हुए हैं जो कि थोड़े फ्लैट कलर हैं, ताकि आप जो है कलर ग्रेडिंग वगैरह भी कर सको। आइए कुछ फुटेज मैंने रिकॉर्ड की है वो दिखाता हूँ किस तरीके की जो है वीडियोस निकलते हैं जब आप इसमें सिनेमैटिक मोड पर रिकॉर्ड करते हो तो। तो अब चलते हैं हम लोग वर्डिक्ट की तरफ। तो जैसा आपने अभी सैंपल वीडियो देख लिया कि इसकी वीडियो क्वालिटी मेरे हिसाब से बहुत टॉप नॉच वीडियो क्वालिटी है। इस प्राइस कैटेगरी में बारह तेरह हज़ार में मेरे हिसाब से बहुत कम चॉइसेस आपके सामने आते हैं। मेरे पास सिर्फ दो ही चॉइसेस थे, एक Insta थ्री सिक्सटी गो और एक जो है गोप्रो। दोनों ही बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपेंसिव हैं और बिना accessories के उनको यूज़ करना भी डिफ़िकल्ट है। तो अगर आप बिगनर लेवल पे अभी स्टार्ट कर रहे हो या इंटरमीडिएट लेवल पे हो और आप बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हो moto vlogging की accessories वगैरह में, तो ये कैमरा जो है आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी जो है रिजल्ट आपको दे सकता है, क्योंकि यहाँ पे आप इस नेक बैंड एक्सेसरी का यूज़ करके ईजिली जो है moto vlogging भी कर सकते हो और, और जनरल और जनरल ट्रैवल vlog भी बना सकते हो। जैसा आप देख सकते हो कि वॉइस भी इसमें अच्छी खासी रिकॉर्ड हो जाती है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ मैं ये वीडियो यहीं एंड करना चाहूँगा। होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। अब मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। Good bye.